हेलो फ्रेंड्स, आज हम बहुत ही प्यारा सा bag banana सीखेंगे। bag बनाने के लिए जो कपड़ा मैंने लिया है उसकी चौड़ाई 16 इंच है और इसकी ऊंचाई 10 इंच है। ऐसे दो पीस हमें लेने हैं। आप bag में फोम का भी यूज़ कर सकते हैं या बुकरम का यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पर फ्यूज़ पेपर का इस्तेमाल करूँगी। इसे पेपर पेस्टिंग भी कहते हैं। इसका एक पीस मैंने बराबर साइज़ का काट लिया है। इसके ऊपर कपड़े को रखकर आयरन कर लेंगे तो कपड़े के साथ चिपक जाएगा। अब इसकी हमें cutting करनी है। बीच से इसे फोल्ड करेंगे। जो 16 इंच वाली साइड है, 16 इंच वाली, वहाँ से हमें फोल्ड कर लेना है और यहाँ हमें 2.5 इंच पर एक निशान लगाना है और दूसरे साइड भी 2.5 इंच पर निशान लगाएंगे और दोनों को मिलाते हुए गोलाई दे देंगे। एक साइड हमने गोलाई दे दी है। अब इसकी cutting कर लेंगे। इस bag को बनाना बहुत आसान है और ये बहुत ही सुंदर सा bag बन जाता है। ऊपर की तरफ हमें बीच से फोल्ड करके सेंटर पर निशान लगा लेना है। उसके बाद हमें दोनों साइड एक एक प्लीट डालनी है। 1.5 इंच पर निशान लगाएंगे। दूसरे साइड भी डेढ़ इंच पर निशान लगाएंगे। अब इसी निशान से हमें अंदर की तरफ फोल्ड करना है। इस तरफ, इस तरह से ऐसे फोल्ड करेंगे। दूसरे साइड से भी फोल्ड करके इस तरह से प्लीट बना लेंगे। तो देखिए एक पार्ट हमारा रेडी हो गया है। दूसरा पार्ट भी इसी तरीके से हम बना लेंगे। अब इसके लिए हम लाइनिंग की cutting करेंगे। तो किसी भी कपड़े का आप लाइनिंग ले सकते हैं। कपड़े को ऊपर रखकर इसी साइज का cutting कर लेंगे और इसको हमें चारों साइड से सिलाई कर लेना है। एक में मैं पॉकेट लगाऊंगी तो पहले पॉकेट लगा लूँगी, उसके बाद इसे रखकर सिलाई कर लेंगे। तो देखिए मैंने सिलाई कर ली है और यहाँ एक पॉकेट भी बना लिया है जिसमें आप bag में कोई भी सामान रख सकते हैं। अंदर वाली पॉकेट बहुत ज़रूरी होती है। अब इसके लिए हम बेल्ट बना लेंगे। तो कपड़ा जो भी बचा हुआ था उसको मैंने जोड़कर एक लंबा सा पीस बना लिया, 22 इंच लंबा और 4 इंच लगभग इसकी चौड़ाई है। इस तरह से फोल्ड करके दो बेल्ट हम बना लेंगे। अब मैंने 4 पीस लिए हैं bag के ऊपर में लगाने के लिए। तो 4 पीस एक, एक पार्ट में दो दो पीस लगेगा। इसकी ऊंचाई 6 इंच है और इसकी चौड़ाई हमें bag के हिसाब से लेनी है जो 13 इंच लगभग है।
तो यहाँ देखिए नाप कर मैं दिखा रही हूँ आपको, तेरह इंच इसकी लंबाई है और इसकी ऊंचाई सिक्स इंच है। अब इसे बीच से फोल्ड करेंगे और इसकी भी हम cutting कर लेंगे। तो जो फोल्ड वाली साइड है वहाँ से 2.5 इंच पर निशान लगाया है और नीचे की तरफ भी 2.5 इंच पर निशान लगाकर इसे इस तरह से गोलाई दे देंगे। और जो खुली हुई साइड है वहाँ पर थ्री इंच और ऊपर से 1.5 इंच इसको इस तरह से गोलाई देनी है। तिरछा मिलाते हुए हल्की सी गोलाई दे देंगे। अब इसकी cutting कर लेंगे। तो बस इतनी सी cutting करनी है और बाकी जो दोनों पीस है उसको भी हम इसी तरीके से cutting कर लेंगे। तो एक फ्यूज़ पेपर या बुकरम का पीस ले लीजिए, उसके ऊपर इसे रखकर चारों साइड से सिलाई लगा लेंगे। अब इसके ऊपर हमें बेल्ट को रखना है और ऊपर सिलाई कर लेंगे। उसके बाद जो दूसरा पीस है उसे रखना है और यहाँ से लेकर यहाँ तक हमें सिलाई लगा लेनी है। सिलाई लगाने के बाद इसमें हल्के हल्के से हम कट लगा लेंगे, जिससे ये आसानी से सीधा हो जाएगा। तो गोलाई में हमें छोटे छोटे से कट लगा लेने हैं। अब इसको सीधा कर लेंगे। तो अच्छी तरह से इसे कॉर्नर निकालते हुए सीधा कर लेंगे। अब इसके किनारे किनारे हमें सिलाई लगा लेनी है, टॉप स्टिच लगा लेनी है। यहाँ से लेकर यहाँ तक हमें सिलाई लगा लेनी है। तो दोनों पीस को मैंने इसी तरह से रेडी कर लिया है। अब bag का हमें बॉटम बनाना है। तो जहाँ से हमने गोलाई में इसको cutting किया था वहाँ सेंटर से इसे इस तरह से फोल्ड करना है। तीन इंच लंबी और लगभग आधा आधा इंच दोनों साइड से लेकर हम एक छोटी सी प्लीट डाल लेंगे। तो एक साइड में हमें दो दो प्लीट डालनी है, जिससे bag का बॉटम बन जाएगा। अब ऊपर वाले पार्ट को यहाँ रखकर हमें सिलाई लगा लेनी है। तो सिलाई लग गई है। अब दूसरा भाग हम लेंगे और इसको ऊपर रखेंगे और यहाँ से सिलाई लेते हुए दूसरे किनारे तक हमें इसे सिलाई कर लेना है। सिलाई करने के बाद अब इसे सीधा कर लेंगे।
अब bag को बंद करने के लिए हमें एक बटन लगाना है, क्योंकि इसमें हमने ज़िप का यूज़ नहीं किया है। तो यहाँ पर मैंने एक छोटी सी इस तरह की डोरी जैसी बना ली है, लूप बना लिया है कपड़े का। अब इसे हम यहाँ पर सिलाई कर लेंगे, इस तरह से सिलाई करेंगे और इसको फोल्ड करते हुए एक बार और सिलाई कर लेंगे। तो बिल्कुल इसके सामने हमें एक बटन लगा लेना है। तो कोई भी सिंपल सा बटन लेकर उसके ऊपर आप कपड़े को लपेट कर सुई धागे से सिलाई कर दीजिए। तो देखिए मैंने यहाँ पर बटन लगा लिया है और ये हमारा bag बंद हो गया है। तो देखिए हमारा सुंदर सा bag बनकर तैयार है। इसमें एक अंदर भी पॉकेट है, बिना जिप का और बिना फोम का मैंने ये bag बनाया है। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत।